हेलो दोस्तों, आज मैं आपको zerodha पर demat account open करने की पूरी प्रोसेस डिटेल में बताने वाला हूँ, जिससे आप मात्र पाँच मिनट में मोबाइल से ही अपना demat account open कर सकते हैं। दोस्तों, zerodha इंडिया का नंबर वन स्टॉक ब्रोकर है और ये अपनी बेस्ट सर्विसेज के लिए जाने जाते हैं। दोस्तों, मार्केट में कई सारे स्टॉक ब्रोकर हैं, लेकिन आपको हमेशा बेस्ट के साथ ही जाना चाहिए। और आपके लिए एक विशेष सूचना है दोस्तों कि अगर अभी तक आपने शेयर मार्केट में काम शुरू नहीं किया है तो ये समय आपके लिए एक सुनहरा अवसर है, क्योंकि कई अच्छी कंपनियों के आईपीओ आने वाले हैं जिनमें अप्लाई करके एक बिगिनर के रूप में आप शेयर मार्केट में सिर्फ इन्वेस्टमेंट से अपनी अर्निंग शुरू कर सकते हैं। दोस्तों, अकाउंट ओपनिंग प्रोसेस शुरू करने से पहले आप अपना पैन कार्ड और अपना आधार कार्ड अपने पास रख लें। ध्यान रखिए दोस्तों, आधार कार्ड में आपका मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए। इनके साथ ही आप एक कैंसल्ड चेक अपने पास रख लें और एक सादा कागज़ पर अपने हस्ताक्षर करके रख लें और एक खाली कागज़ और एक पेन भी अपने पास रख लें। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। zerodha में ऑनलाइन demat account open करने के लिए दोस्तों आपको सबसे पहले इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए zerodha के लिंक पर क्लिक करना है। उसके बाद आप स्क्रीन पर दिख रहे पेज पर रिडायरेक्ट होकर आ जाएंगे। इस पेज पर आने के बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है और कंटिन्यू पर क्लिक करना है। ये मैंने अपना मोबाइल नंबर डालकर कंटिन्यू पर क्लिक कर दिया है। जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे आपके पास एक ओटीपी आएगा। वो ओटीपी आपको यहाँ डालना है और कंटिन्यू पर क्लिक करना है। जैसे ही आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो स्टेप वन का पेज हमारे सामने आ जाएगा। इस पेज पर आपको अपना पैन कार्ड नंबर डालना है और डेट ऑफ बर्थ डालनी है। ये मैंने अपना पैन कार्ड और डेट ऑफ बर्थ डिटेल्स डाल दी है और जैसे ही आप कंटिन्यू करेंगे तो स्टेप टू का पेज ओपन हो जाएगा। इस स्टेप में आपको demat account ओपनिंग फीस जमा करानी है। सिर्फ इक्विटी सेगमेंट की फीस दो सौ रुपये है और कमोडिटी सेगमेंट की फीस सौ रुपये है। चूँकि अगर आप बिगनर हैं तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप पहले सिर्फ इक्विटी सेगमेंट के लिए अकाउंट ओपन करें। तो चलिए मैं यहाँ से कमोडिटी से चेक मार्क हटा देता हूँ। तो अब फीस घटकर दो सौ रुपये रह गई है। अब जैसा कि आप देख रहे हैं, यहाँ पेमेंट के लिए UPI, card, net banking, wallet सभी ऑप्शन अवेलेबल हैं। मैं अपना पेमेंट नेट बैंकिंग से कर रहा हूँ। दोस्तों, मैंने अपना पेमेंट कर दिया है। पेमेंट सक्सेसफुल होते ही स्टेप थ्री का पेज हमारे सामने ओपन हो जाएगा।
यहाँ पर आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स जैसे कि मैरिटल स्टेटस, पेरेंट डिटेल्स और एनुअल इनकम डालनी है। कमोडिटी ट्रेड क्लासिफिकेशन में आप अदर्स सेलेक्ट कर सकते हैं। ट्रेडिंग एक्सपीरियंस और ऑक्यूपेशन आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लें। Funds and security settlement preference को आप वंस एवरी कैलेंडर क्वार्टर ही रहने दे सकते हैं। पॉलिटिकली एक्सपोज में आप नो सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आप जैसे ही कंटिन्यू करेंगे तो आप स्टेप फोर पर आ जाएंगे। स्टेप फोर में आपको अपनी बैंक अकाउंट डिटेल्स डालनी है और सारे चेक बॉक्स को टिक करना है। आप चाहे तो अच्छी तरह इन्हें पढ़ सकते हैं और बाद में टिक कर सकते हैं। स्टेप फोर को कंटिन्यू करने के बाद अब आपके पास step five webcam verification completion का पेज ओपन हो जाएगा। इस स्टेप में आपको एक ब्लैंक पेपर पर इस स्टेप में दर्शाए गए चार अंकों का कोड लिखकर फोटो में दिखाए अनुसार कागज को पकड़कर अपने कैमरे से फोटो क्लिक करके वेबकैम वेरिफिकेशन कंप्लीट करना है। इसके बाद आपके सामने स्टेप सिक्स का पेज ओपन हो जाएगा। स्टेप सिक्स में आपको अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं। इनकम प्रूफ यहाँ मैंडेटरी नहीं है, इसको आप स्किप कर सकते हैं। ये तभी मैंडेटरी है जब आप फ्यूचर ऑप्शंस में ट्रेड करते हैं। इसके बाद आप अपना सिग्नेचर यहाँ अपलोड कर दें, पैन कार्ड की कॉपी अपलोड कर दें। सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के बाद ये आखिरी स्टेप का पेज है दोस्तों। यहाँ पर आपको ई साइन का प्रोसेस पूरा करना है। जैसे ही हम ई साइन पर क्लिक कर प्रोसीड टू ई साइन करेंगे तो हम एनएसडीएल की साइट पर रीडायरेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पर आपको चेकबॉक्स को टिक करना है, आधार कार्ड नंबर डालना है, सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है और प्राप्त ओटीपी को यहाँ डालकर वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक कर दें। इसके बाद zerodha का demat account फॉर्म ओपन हो जाएगा। इस पेज पर आपको साइन नाउ पर क्लिक करना है। साइन नाउ के लिए आप फिर से एनएसडीएल की वेबसाइट पर रीडायरेक्ट हो जाएंगे और ई साइन की तरह ही इस प्रोसेस को भी पूरी कर लेंगे। जैसे आप इसको सक्सेसफुली पूरी कर लेते हैं तो आप इस आखिरी स्टेप को भी पूरा कर देंगे और फिनिश पर क्लिक करते ही आपकी एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगी। इस एप्लीकेशन के 24 से 48 घंटे में आपके पास ईमेल द्वारा लॉगिन आईडी और पासवर्ड आ जाता है और आप शेयर मार्केट में काम शुरू कर सकते हैं। आप प्ले स्टोर से काइट ऐप डाउनलोड करके और उसमें ये लॉगिन आईडी और पासवर्ड से लॉगिन करके अपना शेयर मार्केट का कार्य शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों, तुरंत डिस्क्रिप्शन में दिए गए zerodha के लिंक पर क्लिक करें, अपना demat account open करें और इन्वेस्टमेंट की दुनिया में अपना पहला कदम रखें। धन्यवाद दोस्तों।